सो हेलो प्रेंट्स, वेलकम बेक टू दा चैनल टेकनिकल ब्रभू दोस्तो फाइनली रेडमी नोट 10 सीरिज के रिगार्डिंग सब कुछ किलियर हो गया है इसके almost features, design and build quality और ये 4 March को officially launch होने वाली है तो आज मैं बात करने वाला हम Redmi Note 10 Pro Max स्मार्टफोन के बारे में इसके almost features और ये क्या पिराज पर इंडिया के अंदर आएगा दोस्तो ये जो स्मार्टफोन होगा, ये Redmi Note 10 सीरिज के अंदर सबसे ज़्यादा highest variant होगा जहाँ पर 3 features को highlight किया गया है जियां दोस्तो इसमें आपको 108 MP का कैमरा मिल जाएगा ये दोस्तो confirm है, इसमें आपको 108 MP का कैमरा मिलेगा और ये मैं आपको confirm आगया के कर दूँगा इसके अलाबा आपको 5G processor and Super AMOLED display भी मिल जाएगी तो सब कुछ explain करूँगा आपके साथ तो वीडियो का आप interested होगी end तक बने रहे बड़ोसे बहले आपको इस वीडियो को फटावर्ट से like कर देना है चेनल को सब्सक्राब गर के बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजे ताक यहर वीडियो की notification आप तक पहुंश सके तो चली दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते है तो दोस्तो सबसे पहले बात करते है Note 10 Pro Max की design and build quality से तो इसमें आपको backside में glass मिलेगा साथ में Corning Gorilla Glass 5 की protection के साथ इसके अलावा दोस्तो आपको rectangular shape में quad camera setup मिल जाएगा जो की similar होगा Redmi K40 series से इसके अलावा दोस्तो आपको एक LED place और Redmi की branding मिल जाएगी दोस्तो इसकी display की बात करूँ तो इसमें आपको एक super AMOLED display मिलेगा जो की एक center punch hole cutout design के साथ आएगा दोस्तो हो सकता है display का size आपको 6.67 inch का मिल जाए इसके अलावा दोस्तो इसमें आपको security के लिए side mounted fingerprint scanner का support मिल जाएगा और display पर Corning Gorilla Glass 5 की protection भी मिल जाएगी एंड दोस्तो इसके performance की बात करूँ तो इसमें आपको Qualcomm की तरब से ही chipset मिलेगा जो की confirm है जो की यह Snapdragon 768G का chipset जो की 5G network को support करता है तो definitely performance बाज यह smartphone काफी कमाल का होगा और आपको battery एकदम gaming experience मिलेगा इसके अलावा दोस्तो यह smartphone Android 11 के साथ आएगा और आपको MIUI 12.5 का support भी मिल जाएगा दोस्तो यह smartphone dedicated SD card के slot के साथ आएगा मतलब दोस्तो आप दोस इनके साथ एक SD card भी लगा पाएंगे जो की काफी interesting बात है इसके अलावा दोस्तो इसके camera's की बात करूँ बट उससे पहले आप लोग इस image को जेको जो की मनुकमाल जन ने अपने total official account पर यह post किया था जो की आपको पता है कि हाथ में Redmi Note 10 Pro Max smartphone का box है यह दोस्तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें 108MP के camera को highlight किया गया है जो की दोस्तो आपको Note 10 Pro Max के अंधर ही मिलेगा यह तो आपको पता ही है कि Note 10 Pro के अंदर मिल नहीं सकता उसमें आपको 64MP का camera मिलेगा और Note 10 में आपको 48MP का camera मिलेगा तो यहाँ पर यह इससे confirm हो जाता है कि Note 10 Pro Max के अंदर आपको 108MP का camera ही मिलेगा इसके अलावा दोस्तो एक आपको wide angle lens, depth sensor और एक आपको micro lens मिल जाएगा इसके अलावा दोस्तो प्रिंट में selfie के लिए साइथ 32MP का पंचोल selfie camera मिल सकता है और दोस्तो इसकी battery की मैं बात करूँ तो इस phone के अंदर आपको side 5000ms तक की battery मिल जाएगी और आपको 33W का far charging का support भी मिलेगा charging के लिए type C port support दिया गया है इसके अलावा दोस्तो इसके extra sensors की बात करूँ तो इसमें आपको side mounted fingerprint scanner, 3.5 mm खा audio jack, face unlock, camera 2 API and wide wine L1 features भी मिल जाएगे तो दोस्तो ये थे Redmi Note 10 Pro Max smartphone के features जो की अब तक reveal हो चुके है एंद दोस्तो ये 4 March को officially launch होगा तब देखते हैं कि ये smartphone और केन features के साथ आता है बाकी का दोस्तो मैं इसकी प्रैजिंग की बात करूँ तो leaks के according ऐसा निकल के आ रहा है कि ये smartphone around 20,000 में आपको मिल जाएगा लगबग आप लोग expect कर लो 20-20 रुपे की प्रैजिंग में ये आपको मिलने वाला है इसके अलावा दोस्तो ये सब कुछ था इस phone के बारी में जो की मैंने आपके साथ share कर दिया बाकी का दोस्तो और कुछ निकल के आएगा तो मैं आपको जरूर से बताऊंगा तो बस इस वीडियो में बस इतना ही आयोप आपको वीडियो पसंद आयोगी अगर वीडियो पसंद आयो तो इसको लाइक सेर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजेगा तो मैं मिल दाऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में ठैंक्स पूर वाचिंग